जय श्री कृष्ण दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको शिव तांडव स्तोत्रम नाम सुना होगा, अधिकतर पढ़ते भी हैं। शिव तांडव स्तोत्रम का मैं आपको फ़ायदा बताता हूँ, नियम बताता हूँ। शिव तांडव स्तोत्रम को रात को जब आपकी जो पूजा पाठ है सायंकाल की आरती पूजा पाठ जो भी है वो सब संपूर्ण होने के बाद सबसे लास्ट में शिव तांडव स्तोत्रम पढ़ा जाता है। उसके बाद घर में पूजा पाठ नहीं होती, ये इसका नियम है। रावण ने इसकी रचना की थी, तो रावण ने इसको सबसे लास्ट में रात के अंतिम में इस वंदना को कर कर वो सोता था, तो अतुलित लक्ष्मी उसने प्राप्त की थी। इस तरह से <clears throat> मैंने देखा कई जगहों पर शिव तांडव स्तोत्रम दिन में दोपहर में भी पढ़ा जाता है, तो वो गलत है, फ़ायदा नहीं मिलेगा। शिव तांडव स्तोत्रम का एक फ़ायदा मैं आपको ये बताता हूँ। जैसे घर में रोजगार के अवसर बंद हो गए हों, लक्ष्मी दसों दिशाओं से आ ही नहीं रही हो, रोग पे रोग हुए जा रहे हैं, खर्चे हो रहे हैं दबा के, और धन कहीं से आ नहीं रहा, कोई रास्ता ही नहीं सूझ रहा, बड़ी बड़ी डिग्रियां कर रखी है लेकिन नौकरी नहीं लग रही है, व्यवसाय चल नहीं रहा है, कर्जा हो गया है, तो धन आए कहाँ से? ऐसे में शिव तांडव स्तोत्रम आप रात को आठ बजे के बाद पढ़िए, संस्कृत या हिंदी जैसी भी आपको सुलभ हो, फिर देखना आप चमत्कार, सारे रास्ते खुल जाएंगे। ऐसे ऐसी दिशाओं से पैसा आएगा, इस तरीके से पैसा आएगा आपके पास कि आपको विश्वास नहीं होगा कि हाँ वहाँ से भी पैसा आ सकता था। तो दोस्तों, ये है शिव तांडव स्तोत्रम की महिमा। इसको आप पढ़िए, लेकिन नियम से, रात्रि में सब पूजा पाठ होने के बाद। इसके बाद में सिर्फ आप ध्यान कर सकते हैं ईश्वर का, बाकी पूजा पाठ घर में नहीं हो सकती। इसका ज़रूर फ़ायदा उठाइए आप। अगर आपके पास लक्ष्मी आ नहीं रही है किसी भी तरीके से, तो लक्ष्मी आना शुरू हो जाएगी। तो ज़्यादा से ज़्यादा आप इसको शेयर कीजिए, जो दूसरे भी हों वो भी लाभ उठा सकें, परिवार वाले ज़रूर शेयर कीजिए। जय श्री कृष्ण।